हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल में। देखिए दोस्तों, हमारे जो पेरेंट्स होते हैं उनको हमें इज्जत देनी चाहिए, क्योंकि जो कुछ वो हमारे लिए करते हैं दुनिया का कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता। लेकिन दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि वैवाहिक जीवन में इन्हीं पेरेंट्स का हस्तक्षेप ज़्यादा हो जाए तो ये वैवाहिक जीवन खराब हो जाता है। लड़की के पूजनीय माता पिता और लड़के के पूजनीय माता पिता, ये दोनों सबसे ज़्यादा रायता फैलाते हैं। अब देखिए कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अधिकतर मामले ऐसे आते हैं कि सर शादी हो गई, लड़की हमारे घर पे आ गई, लेकिन एक एक मिनट की खबर वो अपनी माँ को फोन पे देती है। उधर से उसकी माँ उसको कुछ एडवाइस करती है, फिर वो वैसे ही करती है। ऐसी ऐसी ऑडियो रिकॉर्डिंग, कॉल रिकॉर्डिंग हमारे पास आती हैं जिनमें लड़की और उसकी माँ प्लान बनाते हैं आपस में कि इनके खाने में कैसे भभूति मिलानी है, या और इनकी प्रॉपर्टी को कैसे कब्जाना है, या और कई तरह की चीज़ें इसके अंतर्गत होती हैं जो कि वो आपस में बातें कर रही होती हैं। और इवन अगर बिल्कुल ही सीमा पार कर दी जाए तो ऐसी ऐसी रिकॉर्डिंग्स भी हमने सुनी है जहां पर अपने पति को निपटाने की बात अपनी माँ और कुछ लोगों से वो डिस्कस कर रही थी। तो आप देखिए, क्या आपको लगता है कि ऐसी स्थिति में वैवाहिक जीवन चलेगा? और जिस व्यक्ति के लिए आप ऐसी प्लानिंग कर रहे हो वो आपके साथ रहना चाहेगा? और दोस्तों, यही सेम लड़के के माता पिता के साथ भी लागू होता है। बहुत सारे मामले ऐसे भी देखे जाते हैं कि लड़के के जो माता पिता होते हैं वो बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा इंटरफेयर लाइफ में करते हैं उन दोनों की, यानी वो दोनों कैसे चलें वो उनके हिसाब से होना चाहिए। वो कहाँ बैठेंगे, कहाँ जाएंगे, कहाँ घूमेंगे, हर एक चीज़ जैसे उन्होंने अपना जीवन जिया है वैसे ही वो उनके जीवन को भी बाउंड करना चाहते हैं, जबकि ऐसा नहीं हो सकता। उनका जीवन आज से पचास साल पहले शुरू हुआ था वैवाहिक जीवन, उनका आज हो रहा है दो हज़ार तेईस में। तब सोशल मीडिया जैसी चीज़ ही नहीं थी, आज जमाना पूरा बदल चुका है। तो बदले हुए परिवेश के हिसाब से कुछ चेंजेस तो आएंगे। और दूसरा, आदमी का जो नेचर होता है वो भी अलग है। हो सकता है आप भीड़ में दस घंटे खड़े रहने की क्षमता रखते हैं, दूसरा बंदा नहीं रखता। तो ये आप कैसे कह सकते हो कि जैसे हमने जीवन जिया एज it is आपको भी जीना है। और बहुत से मामले ऐसे होते हैं जहां पर इसी तरह की रिस्ट्रिक्शंस इतनी ज़्यादा लगा दी जाती हैं अपने बेटे पर भी और बहू पर भी कि उनका जीना मुश्किल हो जाता है और यहीं से विवाद जन्म लेते हैं। धीरे धीरे करते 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 एक स्टेज ऐसी आती है कि लड़की चली जाती है। अब जब लड़की चली जाएगी तो जाहिर सी बात है वो अपने माता पिता से ही सब चीज़ें कहेगी, माता पिता किसी वकील से सलाह लेंगे और स्टार्ट हो जाएगा फिर से वही युद्ध। और जब युद्ध शुरू हो जाता है तो फिर सही गलत कौन देखता है, पिटिशंस के अंदर क्या लिखा जाता है, आप कैसे कह सकते हैं क्या सही है क्या गलत है, वो तो वही जान सकता है जो लिखवा रहा है। अब इसके लिए देखिए जरूरी है कि जो माता पिता का इंटरफेयर है बंद हो जाए। ये वीडियो मैं मानता हूँ पति पत्नी से ज़्यादा उनके माता पिता को देखना बहुत जरूरी है। हम सभी के अंदर कुछ गलतियां होती हैं और हम उन गलतियों को देख करके उनको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अब लड़की की माँ क्या पूरी ज़िंदगी भर लड़की का साथ निभा सकती है? जब लड़की आ जाएगी अपना घर बार तोड़ करके, कौन उसको पूछेगा? और उसके साथ बच्चा है तो कौन उसकी देखभाल करेगा? ऐसी ऐसी लड़कियां मैंने देखी जो अपने husband के साथ रहती थी तो खूब घूम रहे फिर रहे मजे कर रहे, लेकिन आज के समय वही लड़कियों का चेहरा ऐसा हो रखा है कि चेहरा ढक के आने को मजबूर है कोर्ट के अंदर।
हालत दैन्य है, देख के दया आती है। तो दोस्तों अब क्या कर सकते हैं, लेकिन इसका कारण भी तो आप खुद हैं। उस वक्त आवेश में आकर, जोश में आके आपने दो दो तीन तीन फालतू के केस कर दिए कि पता नहीं क्या हो जाएगा। आज लड़का सब डील करके बैठा है, डेट्स तक पे नहीं आता है, उसका lawyer खड़ा हो जाता है आकर के। अब ठीक है, अब क्या मिला आपको? जीवन खराब हो गया ना। और माँ और बाप उनका क्या है, उनकी तो देखो एज ऑलमोस्ट उन्होंने अपनी जिंदगी जी ली, अब एक समय के बाद वो भी साथ छोड़ के चले जाते हैं, तो लड़की का पूरा जीवन तहस नहस हो जाता है। ऐसे ही दोस्तों लड़के के केस में भी होता है। किसी का लड़का है, उसे सोचना चाहिए कि इसका जीवन चले, भाई हमारा जीवन तो चल चुका जैसे चलना है। अब छोटी छोटी बातों में इंटरफेयर करना, पोछा घर पे ऐसे नहीं लगेगा ऐसे लगेगा, गिलास यहाँ नहीं रखा जाएगा यहाँ रखा जाएगा, तुम्हारे घर में तो ऐसा होता था और हमारे घर में ऐसा होता है। हर बात पे सुनाना, ताने देना, छोटी छोटी चीज़ों को करना, कोई सुनना नहीं चाहता। आज के समय पे लड़का है या लड़की है, दोनों का जो पालन है वो इस प्रकार से हो रहा है जिस प्रकार के परिवेश में हम रहते हैं। इतना ईगो सबके अंदर है कि कोई किसी की सुनना नहीं चाहता। अब दूसरे घर से लड़की आ रही है वो आपकी क्यों सुनेगी? इवन आपका खुद का लड़का भी कई बार आपकी नहीं सुनना चाहता। चलो ठीक है, वो आपका बच्चा है, वो एडजस्ट कर लेता है, लेकिन दूसरे घर से आया हुआ बंदा आपको एडजस्ट नहीं करेगा। अगर आप चाहते हो कि सब कुछ खुश रहे तो भैया आप अपने हिसाब से चलो, उनको उनके हिसाब से चलने दो। अगर आपको लगता है कि ठीक है चल रहा है तो ठीक है, अगर जहां आपको लग गया कि आपके इंटरफेयर की वजह से सामने वालों को डिस्टर्बेंस हो रहा है तो ज़्यादा बेहतर होगा कि आप इंटरफेयर करना छोड़ दो। उनकी लाइफ है, जिए जैसा चाहें जिए, भला होगा उनके लिए होगा, बुरा होगा उनके लिए होगा। बहुत सारे केस मेरे पास ऐसे आए हैं, लड़के के माता पिता के इंटरफेयर की वजह से उनको आज केसेज के लिए हजार हजार किलोमीटर दूर चक्कर मारने पड़ रहे हैं। और बहुत छोटी सी बात थी, घरेलू नोकझोंक जिसका कोई मतलब नहीं बनता, उन्हीं में सब कुछ हो गया। तो बेटे का जीवन भी खराब हो गया, उस पर divorce का ठप्पा भी लगेगा और आपके ऊपर मुकदमे भी कायम हो गए। अब आप सोच लो कि ऐसा चाहते हो, इससे तो बेहतर यह है ना कि वो लोग जैसा चाह रहे हैं वैसा करें, आप अपना वैसा करो जो आपको सही लगता है। लड़की की मम्मी के बारे में तो हमने बात कर ली, लड़की के जो पापा होते हैं वो भी कई बार बहुत ऐंठ में रहते हैं, वो भी बहुत चौड़े में रहते हैं। अरे मैं बैठा हूँ, इनकी तो ऐसी तैसी करा दूंगा, फेर दूंगा इनकी तो, इनकी तो मैं लंका लगा दूंगा, ऐसे मुकदमे लगेंगे सारे के सारे जेल में सड़ेंगे, ऐसा एटीट्यूड होता है। अब जो मेरे को फ़ोन पे बताते हैं मैं तो हैबिचुअल हो गया, मैं सुनता भी नहीं, मैंने यार ऐसे धमकी सभी देते हैं, कौन नहीं देता। मेरे को मैं बताओ, ये मेरे को ये बताओ कि करंट स्टेटस क्या है और क्या चाहते हो। तो ऐसे जो पिताजी हैं उनको मैं कहना चाहूँगा, वैसे तो जो भी पिताजी होंगे जाहिर सी बात है मेरी एज से बहुत ज़्यादा बड़े होंगे, लेकिन जो भी पिताजी किसी के भी हैं, आप पिताजी हैं, आपको सोचना चाहिए कि आपके जो बच्चे हैं ना, वो जो उनका वैवाहिक जीवन है उसमें आगे बढ़े। इस तरह की ऐंठ सही नहीं है, क्योंकि इससे क्या है बच्चों का जीवन खराब हो जाता है। आपको लगता तो है कि आप बहुत कुछ कर लेंगे, लेकिन एक्चुअल में कर नहीं पाते, क्योंकि है क्या, अगर एक बार घर छूट गया पहले तो मुकदमेबाजी पता नहीं कितने साल चलेगी। और जो समाज है, समाज में कोई बहुत ज़्यादा इज्जत नहीं मिलती है ऐसे लोगों को जो इस तरह से अलग होकर के रहते हैं। हर कोई बातें बनाता है, आपके मुंह पे नहीं बोलेगा, आपके पीठ पीछे आपकी जगह सही होगी, तो कोई फ़ायदा नहीं है। और फिर दूसरी बात है, आप कब तक उसका साथ दे लेंगे, एक सीमा तो होगी ना, उस सीमा के बाद क्या होगा।
और दूसरी बात, अगर आपके घर में कोई लड़का है, कल को आप उसकी शादी करोगे, उसकी wife आएगी, तो वो जो आपकी बेटी घर पे बैठी है उसकी वजह से आपके बेटे का भी जीवन खराब होगा। तो इन सारी बातों को ना हमें सोचना चाहिए। हम इतना दूरदर्शी होकर सोचते ही नहीं, हम आज आज की देखते हैं, और आज आज की देखने के चक्कर में जब हम दूर की नहीं सोचते तो चीज़ें खराब हो जाती हैं, और चीज़ें खराब हो जाती है तो हम ऐसी स्टेज में आ जाते हैं जहाँ पर हमारे लिए कोई रास्ता नहीं होता, हमारे बच्चों का जीवन खराब हो जाता है। कोई भी माता पिता ऐसा कभी नहीं चाहेगा, लेकिन अनइंटेंशनली उनके स्वयं के हाथों से कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जिससे वो अपने बच्चों का जीवन खराब कर बैठते हैं। रिश्ते चलते हैं रिस्पेक्ट से, सम्मान से। दोनों पार्टियों की तरफ से जब एक दूसरे को सम्मान मिलेगा तभी सारी चीज़ें होती है। अभी एक मामला आया था मेरे पास, वहाँ लड़की के पिताजी खुद कह रहे हैं मेरी बेटी की गलती है, लेकिन लड़की के माँ कह रही है तुम चुप रहो, जो मैं कह रही हूँ वैसा होगा। और वो बेचारे कह रहे हैं कि यार वो हाथ जोड़ जोड़ के थक गए कि भैया क्या कर रहे हो तुम लोग। वो जा कर के लड़के के यहाँ तमाशा कर रहे हैं, उस गुंडागर्दी कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, और उसके जो लड़की के पापा वो कह रहे हैं बीच में कि भाई ये सब चीज़ें सही नहीं है, और तुम्हें यही सब करना है, तुम यहाँ पे क्यों आए? लेकिन वो लोग नहीं सुन रहे हैं, वो लोग अपनी चला रहे हैं। तो ऐसे भी घर हैं जहाँ पे माता पिता में से एक सही होता है, लेकिन जो सही होता है बेचारा उसकी चलती नहीं है। तो अब क्या किया जा सकता है? यानी उस पिता को भी कहीं ना कहीं दिख रहा है कि मेरी बेटी का जीवन खराब होने वाला है, वो चाहता है सुधारना लेकिन नहीं सुधार पा रहा, घर के मेंबर अलग दिशा में चल रहे हैं। इसी तरह से होता है दोस्तों, लड़के के केस में भी यही है। कई बार होता है पिता सही होता है और माँ जो होती है ज़्यादा इंटरफेयर करती है, कई बार जो होता है कि माँ सही होती है, पिता टोका टाकी करता है। तो ये सब चीज़ें ही खराब करती है। तो कुल मिला के इन शॉर्ट इस पूरे वीडियो में मेरा समझाने का मकसद माता पिता को यह है कि भाई आप लोगों ने अपना जीवन जी लिया, अब अपने बच्चों के वैवाहिक जीवन में इंटरफेयर ना करें और वो अपने अनुसार जैसा जीवन जीना चाहें उन्हें जीने दें। अच्छा होगा उनके लिए होगा, बुरा होगा तो उससे वो कुछ सीखेंगे ही, लेकिन उनके घर के टूटने में आप अहम कारण ना बने। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.